नमस्कार, इस वक्त के बुलेटिन के साथ मैं हूँ आशीष प्रमोद गोस्वामी। तो उत्तराखंड हाईकोर्ट के आदेश के बाद अब चारधाम यात्रा शुरू हो गई है। इस बीच Indian railway catering and tourism corporation ने देखो अपना देश डीलक्स एसी टूरिस्ट ट्रेन तीर्थ यात्रा सर्किट चारधाम यात्रा शुरू की है। ये ट्रेन Delhi के सफदरजंग रेलवे स्टेशन से शुरू होगी और बद्रीनाथ सहित माणा गांव, ऋषिकेश, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम, जोशीमठ को कवर करेगी। करीब 8,500 किलोमीटर का सफर ये ट्रेन तय करने वाली है। डीलक्स पर्यटक ट्रेन की कुल क्षमता एक सौ छप्पन पर्यटकों की है। हालाँकि कोविड 19 के बाद सुरक्षा उपायों को ध्यान में रखते हुए बुकिंग केवल लगभग 120 पर्यटकों तक ही सीमित है। चारधाम यात्रा शुरू हो गई है और सफदरजंग रेलवे स्टेशन से ट्रेन रवाना हुई।
चारधाम यात्रा की शुरुआत हो चुकी है और आईआरसीटीसी की ओर से एक अनूठी पहल की गई है। आप देखिए साफ तौर पे ये वो ट्रेन है जिससे यात्रियों को कहीं ना कहीं धार्मिक स्थलों की यात्रा कराई जाएगी। सिक्योरिटी को लेकर, सामान की सुरक्षा को लेकर, चाहे वो आपके मोबाइल फोन हो या टैबलेट हो या कोई भी पर्स हो, उसको यहाँ पे सुरक्षित रख सकते हैं। सर, आप जा रहे हैं आज इस ट्रेन में, आईआरसीटीसी कितनी बेहतरीन सेवाएँ दे रहा है?
नहीं, अभी तक तो सेवाएँ बहुत अच्छी हैं। अब आप देखेंगे कि आगे कैसे क्या क्या पोजीशन रहती है।
ये भी तमाम तरीके की मशीन लगाई गई हैं बेहतर सुविधा के लिए, जो हेल्प कर सकते हैं वो भी यहाँ पे है। क्या कुछ कहेंगे आप, इसी ट्रेन में काम करते हैं आप?
यस सर, मैं इसी ट्रेन में काम करता हूँ।
तो कहाँ कहाँ ये ट्रेन जा रही है?
ये सर इस बार की जो ट्रिप है ये हमारी चार धाम की यात्रा है और ये ट्रेन सर जाएगी ऋषिकेश, हरिद्वार, जगन्नाथपुरी, रामेश्वरम।
इस ट्रेन की एक खास बात है कि इस ट्रेन में एक रेस्टोरेंट बनाया गया है। जैसे कि होटलों में एक रेस्टोरेंट होता है, ठीक उसी प्रकार, शायद उससे भी बेहतरीन यहाँ पे सुविधाएँ देखिए, बॉटल्स रखी गई हैं, सब कुछ रखा गया है ताकि चलती हुई ट्रेन में भी यात्रियों को रेस्टोरेंट जैसा आनंद मिल सके और उनका स्वादिष्ट भोजन यहाँ तक पहुँच सके। क्या कुछ कहेंगे आप, कितना बढ़िया अनुभव रहेगा और क्या-क्या आप लोग खाने में देने वाले हैं?
सर, यहाँ पे बहुत ही स्पेशल टूरिस्ट ट्रेन के नाम से ही ट्रेन शुरू की है। इसमें हम लोग इस बार इंडिया की सारी जो धार्मिक जगहें हैं, हरिद्वार से लेके द्वारका तक हम लोग जा रहे हैं। और इसमें सर आज का हमारा डिनर होगा जो कि हमने पूरा प्रिपेयर कर लिया है। उसमें वेजिटेरियन सूप होगा और उसके साथ हम लोग शाही पनीर जैसी सब्जियाँ और दाल पराठा सब चीज़ें प्रोवाइड कराएँगे।
खाना बनाया जाता है शायद यहाँ पे तमाम चीज़ें यहाँ पे रखी गई है। देखिए, बिल्कुल हाइजेनिक तरीके से खाना बनाने के लिए जो सामान की, जिस सामान की ज़रूरत होती है वो इस ट्रेन में अवेलेबल है। तमाम वो चीज़ें, चाहे वो ब्रेड देख रहे होंगे, चाय की चाय पत्ती देख रहे होंगे, और भी चीजें यहाँ पे दिख रही हैं। ये केक है, ये केक किसके लिए बनाया है? हैप्पी बर्थडे इस पे लिखा है।
ये दो पैसेंजर्स का आज हैप्पी बर्थडे है ऑन बोर्ड।
आज ही हैप्पी बर्थडे है, तो उनका तो और भी बढ़िया एक्सपीरियंस हो जाएगा।
हाँ जी, दो का है। हाँ, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया।
तो बिल्कुल देखिए आप इसके पीछे हम आपको दिखाना चाहेंगे।
ये केक भी है हमारे, देखिए।
देखिए यहाँ पे हैप्पी हैप्पी बर्थडे इस केक पे लिखा हुआ है, क्योंकि दो जो पैसेंजर जा रहे हैं, जो यात्री जा रहे हैं, यात्रा पे जा रहे हैं धार्मिक स्थलों के, उनके आज बर्थडे आईआरसीटीसी की ओर से है।
हाँ सर, सब कुछ आईआरसीटीसी की तरफ से है।
तो पैसेंजर की ओर से बताया गया था कि आप लोगों ने अपनी ओर से अरेंज कराया है।
नहीं सर, ये एक ही बात है, हमारे वो आईआरसीटीसी को, पर उनके लिए सरप्राइज गिफ्ट है ये।
देखिए, ये एक पर्यटक ट्रेन है, देखो अपना देश डीलक्स एसी टूरिस्ट ट्रेन। ये पर्यटकों की सुविधा के लिए ही बनाई गई है। इसमें एक सौ छप्पन यात्रियों के यात्रा करने की सुविधा है, लेकिन कोविड के प्रोटोकॉल के कारण हम केवल 100 यात्रियों को ही लेके जा रहे हैं अभी। इसमें छियानवे यात्री कुल यात्रा कर रहे हैं। फर्स्ट एसी का कूपा भी है इसमें, सेकंड एसी भी है, दोनों ही क्लास हैं। और इसके अलावा दो रेस्टोरेंट हैं इसमें। एक, एक रेस्टोरेंट में चौंसठ आदमी बैठ सकते हैं, तो 128 लोगों के बैठने की व्यवस्था है रेस्टोरेंट में, जहां पे बैठ के वो डाइनिंग हॉल में खाना खा सकते हैं।
चलिए बढ़ते आगे। यूपी में अगले साल चुनाव है, जिसको लेकर दिल्ली में भी सियासत गर्मा गई है। विपक्ष का कहना है कि योगी सरकार ने किसानों के लिए कुछ नहीं किया, तो वहीं प्रियंका गांधी का कहना है कि यूपी अपराध के मामलों में टॉप पर है। इस मुद्दे पर फर्रुखाबाद से बीजेपी सांसद मुकेश राजपूत ने News1India से एक्सक्लूसिव बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा, आपको सुनाते हैं।
पे योगी सरकार सालाना अपनी उपलब्धियों को जनता के बीच में ले जाती है। इस बार साढ़े चार साल पूरे होने पर योगी सरकार अपनी उपलब्धियों को जनता के बीच में ले जा रही है। हमारे साथ बातचीत करने के लिए फर्रुखाबाद से बीजेपी सांसद मुकेश राजपूत जी हैं। सर, योगी सरकार, आप भी बीजेपी से सांसद हैं, क्या कुछ उपलब्धियां हैं जनता के बीच में ले जाएंगे? आगामी साल में उत्तर प्रदेश में चुनाव भी है।
हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा और भारत सरकार के माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा जो विकास कार्य देश में प्रदेश में हो रहे हैं, वो उपलब्धियों को हम साढ़े चार साल की जो उपलब्धियां हैं वो गिनाएंगे। उसमें आप देखिए गांव-गांव में सड़कों का निर्माण हुआ है, स्वास्थ्य सेवाएं भी बहुत बेहतरीन हुई हैं। गांव में जो हमारे स्कूल थे 2017 से पहले के स्कूल उत्तर प्रदेश के देखिए, आज आप स्कूल देखिए, आज स्कूलों में भी अभूतपूर्व परिवर्तन हुआ है। वहाँ बिल्डिंग से लेके ड्रेस कोड से लेके यूनिफॉर्म से लेके और किताबों से लेके और बच्चों की पढ़ाई के हर चीज़ में चेंजिंग हुई है। अपने साढ़े चार साल के कार्यकाल के माननीय योगी जी के कार्यकाल को वो गिनाते हैं, बताएंगे और जनता के बीच में ले जाएंगे और 2022 का चुनाव हम विकास के मुद्दे पर चुनाव लड़ेंगे।
सर, किसानों के लिए आप लोग क्या कुछ कर रहे हैं? आप भी सम्मेलन करने वाले हैं, कैसा ये सम्मेलन है, किसानों को समझा पाएंगे आप?
किसानों का सम्मेलन, कुछ लोग किसानों को गुमराह करने का काम कर रहे हैं, चाहे वो कांग्रेस हो चाहे कांग्रेस के सहयोगी दल हो, ये लोग कांग्रेस को गुमराह करने का काम कर रहे हैं। और उत्तर प्रदेश में किसान पचानवे परसेंट छियानवे परसेंट किसान संतुष्ट है।
कितने लोगों को बुला रहे हैं अपने क्षेत्र में किसानों को?
मैं, मैं पहले तो योगी जी अपने कार्यक्रम लखनऊ में कर रहे हैं, वहाँ पर किसान जाएँगे। मैं चाहता हूँ कि फर्रुखाबाद में भी मैं एक किसान महापंचायत करना चाहता हूँ कि हमारे यहाँ किसान फर्रुखाबाद में हमारे यहाँ 80 परसेंट किसान हैं और 20 परसेंट जो लोग हैं वो भी किसान से ही जुड़े हुए, वो भी एक तरह से बीस हंड्रेड परसेंट हमारे यहाँ मान के चलिए कि किसान ही है और उनका हम लोग एक पंचायत करेंगे।
आखिरी सवाल सर, प्रियंका गांधी ने ट्वीट किया है कि यूपी क्राइम के मामले में टॉप पर हैं, क्या कुछ कहेंगे?
प्रियंका गांधी कांग्रेस की बड़ी लीडर हैं और वो उत्तर प्रदेश में योगी जी के ऊपर छोड़ दें, वो देखना चाहती हैं तो वो पंजाब देखें और वो राजस्थान देखें, वहाँ देखें, राजस्थान की स्थिति देखें। सबसे ज़्यादा क्राइम तो राजस्थान में है। उत्तर प्रदेश में क्राइम यदि होता भी है तो योगी महाराज जी की कृपा से 24 घंटे में अपराधी जेल चले जाते हैं और जेल नहीं जाते तो ऊपर ठोक के ऊपर भेज दिए जाते हैं।
जी बिल्कुल, तो ये थे हमारे साथ मुकेश राजपूत, जिनका साफ तौर पे कहना है कि प्रियंका गांधी राजस्थान को देखे, अगर उत्तर प्रदेश में कहीं एक दो क्राइम हो भी जाते हैं तो या तो अपराधी पकड़े जाते हैं या उनको पुलिस उनका एनकाउंटर कहीं ना कहीं कर देती है। वीडियो जर्नलिस्ट रविंद्र के साथ पीयूष तिवारी, नई दिल्ली। आमतौर।
दिल्ली में सीएम केजरीवाल ने अपने विधायकों को निर्देश दिया है कि सभी विधायक अपने अपने क्षेत्र में जाकर जनता से सीधा संवाद करें और उनकी परेशानियों को भी समझने के लिए निर्देशित किया है केजरीवाल ने। दिल्ली की 70 विधानसभा सीटों पर केजरीवाल के विधायक अपने इलाके में पहुंचकर जनता से संवाद कर रहे हैं और उनका जल्द से जल्द समाधान भी कर रहे हैं। इसी सिलसिले में त्रिलोकपुरी विधायक रोहित कुमार मेहरोलिया ने भी जनता से सीधा संवाद किया और बताया कि कैसे वो जनता की परेशानियों को सुनकर उनका समाधान निकालते हैं।
देखिए, सभी तरह के सभी डिपार्टमेंट्स के अलग अलग जो काम होते हैं वो हमें बताए जाते हैं, तो अगले दिन ही हम संबंधित अधिकारियों से बात करके उनको तुरंत तत्परता के साथ में समाधान कराने का प्रयास करते हैं। उसमें बहुत सारे कई जगह सीवर की पानी की जो दिक्कतें हैं, क्योंकि पैंतीस चालीस साल पुरानी हमारी कॉलोनी है, यहाँ पर कई जगह पाइपलाइन में कई जगह दिक्कतें हैं, तो उनको भी हमने बड़ी तेज़ी के साथ में बदलवाने का काम किया। इसके अलावा एमसीडी की बहुत शिकायतें मिलती हैं, नालियाँ भरी हुई हैं, गंदगी है, ये सब है कि पार्षद आते नहीं हैं, तो ये इस तरह की शिकायतें अमूमन बहुत ज़्यादा हमें मिलती हैं। तो लोग बताते हैं, जनसंवाद में लोग आके बताते हैं कि देखो जी हमने मकान बनाया तो बीजेपी के पार्षद इतने पैसे मांगे, हमारे को इतना पैसा देना पड़ा तब जाके मकान बना। तो लोगों से हम ये भी कह रहे हैं कि जिन लोगों को मकान बनाना है दो चार महीने रुक जाएं, उसके क्योंकि ईमानदार लोग एमसीडी के अंदर आने वाले हैं, तो आपको एक रुपया नहीं देना पड़ेगा मकान बनाने।
उत्तरी दिल्ली के बुराड़ी इलाके में नशे के लिए पैसे न देने पर युवक की डंडों से पीट पीट कर हत्या कर दी गई। पूरी घटना पास के लगे सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई।
परिजनों के मुताबिक पास का रहने वाला कमल, जो कि नशे का आदी है, लोगों से नशे के लिए पैसे माँगता है। बीती रात भी जितेंद्र अपने काम से घर लौट रहा था। कमल ने उसे रास्ते में रोककर नशे के लिए पैसे मांगे। जब जितेंद्र ने पैसे देने से इनकार कर दिया तो उसने उन दोनों के बीच में इस दौरान झगड़ा हुआ और फिर आरोपी कमल ने जितेंद्र पर डंडों से हमला कर दिया, जिसमें जितेंद्र को गंभीर चोटें आई, जिसके बाद उसे ट्रामा सेंटर में भर्ती कराया गया, जहाँ डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। वहीं घटना की सूचना पर पहुँची पुलिस ने आरोपी की गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है।
के संत नगर बुराड़ी में कल रात को एक दिल दहला देने वाला मामला निकल करके सामने आया कि यहाँ पर बताया जा रहा है कि एक शख्स जो नशे का आदी है, उसने एक शख्स से पैसे की डिमांड करी और जब उसने पैसे देने से मना कर दिया तो उसकी डंडों से पीट पीट करके हत्या कर दी गई। लेकिन जब इस पूरी वारदात के बाद जो वहाँ का जो सीसीटीवी फुटेज जो लगा था, वहाँ से जब सीसीटीवी फुटेज जो निकल करके सामने आया, वो कहीं ना कहीं इंसानियत पर सवाल जरूर खड़ा करता है कि जब उस शख्स को पीटा जा रहा था, मारा जा रहा था, तो वहाँ जो आसपास के जो लोग खड़े थे उन लोगों ने उसको रोकने की भी कोशिश नहीं करी और उसको बचाने की भी कोशिश नहीं करी, जिसकी वजह से उस युवक की जान चली गई। लेकिन इस पूरे मामले को बुराड़ी थाने ने कुछ ही घंटों में सुलझा लिया और उस आरोपी शख्स को गिरफ्तार कर लिया। दिल्ली से टीपू सुल्तान की रिपोर्ट।
आउटर नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट के थाना शाहबाद डेयरी की पुलिस टीम को चेकिंग के दौरान बड़ी कामयाबी मिली। इस दौरान पुलिस ने अंतर्राज्यीय गिरोह के छह बाइक चोरों को गिरफ्तार किया। वहीं पुलिस टीम ने इनके पास से कई बाइक, स्कूटर, चाबी का गुच्छा और दो जिंदा कारतूस भी बरामद किए। डीसीपी राजीव रंजन ने जिले में विशेष तौर पर इस तरीके से वारदात करने वालों को जल्द पकड़ने के निर्देश दिए हुए थे, जिसके बाद शाहबाद डेयरी थाने के एसएचओ लोकेंद्र सिंह की टीम ने इन्हें जाल बिछाकर दबोच लिया। फिलहाल पुलिस इनसे पूछताछ कर आगे की तफ्तीश कर रही है।
एरिया में चोरी और चैन स्नेचिंग की वारदातें और साथ ही साथ गाड़ी की छीना झपटी की वारदातें निकल करके सामने आ रही थी, जिसको लेकर के डीसीपी राजीव रंजन ने एसएचओ शाहबाद डेयरी लोकेंद्र के नेतृत्व में एक टीम को गठन किया, जिसके बाद इस पूरे मामले पर नजर रखी गई। और मैं आपको बता दूं, उस पूरी टीम ने अलग-अलग जगहों पर जाल बिछा करके करीब जो स्नेचिंग करने वाले हैं इन छह लोगों को गिरफ्तार किया और कई स्कूटी और तमाम सामान भी बरामद किया है। चाबी का गुच्छा भी इसमें बताया जा रहा है और साथ ही दो जिंदा कारतूस भी बरामद कर लिए गए हैं। मैं आपको बता दूं कि कई मामलों को सुलझाने का दावा भी किया जा रहा है और बहुत बड़ी अपने आप में एक अंतर्राष्ट्रीय जो एक गिरोह बताया जा रहा था, जिसको कहीं ना कहीं पकड़ लिया गया और कई मामलों को सुलझाने का दावा किया जा रहा है। दिल्ली से टीपू सुल्तान की रिपोर्ट।
केजरीवाल सरकार ने दिल्ली के सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों के आर्टिस्टिक पैशन को बढ़ावा देने के लिए म्यूजिक बस लॉन्च की है। बच्चों को म्यूजिक सीखने किसी सेंटर पे नहीं जाना होगा, बल्कि ये बस दिल्ली सरकार के स्कूलों तक पहुंचेगी। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने भारत के पहले मोबाइल म्यूजिक क्लासरूम और रिकॉर्डिंग स्टूडियो के रूप में एक अनूठा प्रोजेक्ट मोबाइल म्यूजिक बस की शुरुआत की। इस अवसर पर सिसोदिया ने कहा कि बच्चों को म्यूजिक सीखने के लिए अब बाहर जाने की जरूरत नहीं होगी, बल्कि म्यूजिक खुद उनके पास चलकर पहुंचेगा।
सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को इसका लाभ मिलेगा। डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने कहा है कि आर्टिस्टों को आर्ट ही उनकी असल पढ़ाई होती है। तो ये कुछ बड़ी बातें उद्घाटन के दौरान डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने कही। उधर बिंदापुर पुलिस ने ऑटो लिफ्टिंग और मोबाइल चोरी स्नैचिंग के मामलों में दो बदमाश को अरेस्ट किया है, जिनकी पहचान पंजाबी बाग के आकाशदीप और उत्तम नगर के बंटी उर्फ कौशल के रूप में हुई है। डीसीपी द्वारका संतोष मीणा ने बताया कि इनके पास से चोरी की स्कूटी सहित दो स्कूटी और तीन मोबाइल फोन बरामद किए गए हैं। साथ ही इनकी गिरफ्तारी से पाँच मामलों का खुलासा हुआ है। वहीं पुलिस अधिकारी का कहना है कि बरामद स्कूटी को बिंदापुर इलाके से चुराया गया था। जांच के दौरान इनके पास से चोरी किए गए तीन मोबाइल फोन भी बरामद हुए हैं, जिस पर कार्रवाई करते हुए पुलिस ने इन्हें गिरफ्तार कर स्कूटी और मोबाइल को जब्त कर लिया है।
बिंदापुर थाने का पुलिस स्टाफ पेट्रोलिंग के दौरान दो ऑटो लिफ्टर्स को पकड़ने में कामयाब रहा, जिसमें एक आकाशदीप है जो 25 साल का और बारहवीं पास है, पुरानी इसकी एक इन्वॉल्वमेंट है। दूसरा बंटी एल एस कौशल है, सात साल का है, सात केसेस की इन्वॉल्वमेंट और 26 साल इसकी उम्र है। दो स्कूटी इनसे बरामद हुई है और तीन स्टोलन मोबाइल फ़ोन्स जिनको लिंक करने का प्रयास किया।
तो जैसे जैसे एमसीडी का चुनाव नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे राजनीति में आरोप और प्रत्यारोप का सिलसिला भी तेज होता जा रहा है। कहीं ना कहीं कांग्रेस भी अपनी खोई हुई जमीन को वापस पाने के लिए जी तोड़ प्रयास दिल्ली में कर रही है। इसीलिए वो आम जनता के मुद्दों को लेकर लगातार सड़कों पर अपना विरोध प्रदर्शन कर जनता के बीच में अपनी जगह बनाने के लिए कोशिश कर रही है। सदर बाजार विधानसभा के वार्ड संख्या बयासी की निगम पार्षद प्रेरणा सिंह ने स्लम एरिया में रहने वाले लोगों के बढ़े हुए बिजली के बिलों को लेकर बस्ती इलाके में स्थानीय विधायक सोमूदत्त शर्मा के कार्यालय तक जुलूस निकाला। उनके साथ इलाके की महिलाएँ, बुजुर्ग और बच्चे भी मौजूद रहे। निगम पार्षद ने कहा कि कोरोना काल में काफी सारी फैक्ट्रियाँ बंद हो गई हैं, लाखों लोगों की नौकरियाँ चली गई हैं, लोगों का काम नहीं चल रहा है, काफी लोगों को नौकरियों से निकाल दिया गया। ऐसे में झुग्गी में रहने वाले लोगों को इतने महँगे बिजली के बिल चुकाने पड़ रहे हैं, तो ऐसे में लोग कहां से ये बिल जमा कर पाएँगे।
यहाँ के लोगों ने मुझे यहाँ का प्रतिनिधि चुना है, निगम में मुझे प्रतिनिधि बनाकर भेजा है। मेरी ये जिम्मेदारी बनती है, चाहे वो निगम के अंतर्गत आता हो या ना आता हो, मैं उनकी सभी तरीके की परेशानियों को समझूं और जो भी उस समस्या के लिए जिम्मेदार है या जो भी उसका हल निकालता है वहाँ तक उनकी आवाज़ पहुँचाऊँ। बहुत सी बहनें मुझे आकर शिकायत करती थी कि उनका पाँच पाँच हज़ार, दो दो हज़ार, तीन तीन हज़ार रुपये जो है बिजली का बिल आया है। कई लोगों का छः छः हज़ार रुपये बिजली का बिल आया है। झुग्गी बस्तियों में कमाई नहीं है, लोगों के रोजगार चले गए, फैक्ट्रियाँ इतनी बंद हो गई, बहुत से लोगों को निकाल दिया गया। ऐसे में अगर वो लोग छः छः हज़ार, सात सात हज़ार, पाँच पाँच हज़ार, यहाँ तक कि एक एक हज़ार रुपये बिजली का बिल निकालना उनके लिए बहुत मुश्किल है। तो मैंने सभी बहनों से आग्रह किया कि आप ज़्यादा संख्या में नहीं, कुछ संख्या में मेरे साथ एमएलए साहब के पास चलें। बिजली के बिल हम तमाम लेकर आए हैं यहाँ पर और हम लोग एमएलए साहब से कहेंगे कि केजरीवाल जी थे जिन्होंने फ्री बिजली और पानी का ऐलान किया था और उसी लिए जनता ने उनको मुख्यमंत्री भी बनाया, तो वो केजरीवाल जी तक इस दर्द को पहुंचाएँ और इन बिजली के बिल को कम से कम तब तक माफ़ कराएँ जब तक रोजगार लोगों का सुचारू नहीं हो पाता। हम लोग यहाँ पर एमएलए साहब से मिलने आए, मगर अफसोस ग्यारह साढ़े ग्यारह बज रहे हैं, एमएलए साहब यहाँ पर मौजूद नहीं हैं। उनके लोगों ने हमें कह दिया एमएलए साहब ना आएँगे और ना वो हमारी बात सुनेंगे। कितने दुख की बात है। मैं यहाँ से जनप्रतिनिधि हूँ, मैं एक आम जनता भी हूँ। ये वही आम आदमी पार्टी है जो आम जनता के बीच में कहीं भी पहुँच जाया करती थी। आज ये इतने खास हो गए कि इन्हें उन लोगों का भी दर्द सुनने का समय नहीं है जिन्होंने इन्हें सिंहासन पर बिठाया।
उधर द्वारका सेक्टर 23 थाना पुलिस टीम ने एक शातिर चोर को गिरफ्तार किया है, जिसके पास से एक चोरी का मोबाइल फोन बरामद हुआ है। पकड़े गए आरोपी की पहचान मनोज कुमार के रूप में हुई है, जो दिल्ली के संगम विहार इलाके का रहने वाला है। डीसीपी संतोष कुमार मीणा ने जानकारी देते हुए बताया कि बीते 13 सितंबर 2021 को कांस्टेबल धर्मेंद्र इलाके में पेट्रोलिंग ड्यूटी पर थे। तभी पेट्रोलिंग ड्यूटी के दौरान उन्होंने देखा कि एक लड़के ने सेक्टर 21 की रेड लाइट पर एक पैदल यात्री का मोबाइल फोन छीन लिया है और उस जगह से होटल विवांता सेक्टर 22 द्वारका की ओर भागने के लिए कोशिश कर रहा है। ऐसे में पुलिस टीम के कांस्टेबल धर्मेंद्र ने मुस्तैदी दिखाते हुए आरोपी का पीछा किया और कुछ दूर जाने के बाद आरोपी लड़के को दबोच लिया।
द्वारका सेक्टर तेईस थाने की पुलिस टीम ने पेट्रोलिंग के दौरान एक स्नैचर को अपहरण किया और उससे स्नैच्ड मोबाइल फ़ोन जो तेरह तारीख को स्नैच हुआ था वो उससे रिकवर हुआ। इसकी पुरानी चार इन्वॉल्वमेंट्स रही हैं और मोबाइल फ़ोन इसे बरामद हुआ और फर्दर इसका एसोसिएट्स तक पहुँचने के लिए इन्वेस्टिगेशन।
उधर वाल्मीकि समुदाय ने केजरीवाल सरकार से सामुदायिक भवन की मांग की है, जिसे कालकाजी विधायक कार्यालय ने बेहद सकारात्मक दृष्टिकोण से सफलतापूर्वक पूरा किया। सामुदायिक भवन में उत्कृष्ट सुविधाएँ हैं। इस दौरान कालका जी के विधायक आतिशी ने कहा कि हम दिल्ली की जनता की सेवा के लिए हमेशा तैयार हैं। आम आदमी पार्टी सर्वे भवन्तु सुखिना के आदर्शों पर चलती है और हम भविष्य में भी दिल्ली के लोगों की समस्याओं का समाधान करेंगे। दिल्ली के लोग आम आदमी पार्टी का समर्थन करने में गर्व महसूस करते हैं। वाल्मीकि समाज के लोग ऐसे उत्कृष्ट सुविधाओं से चौपाल बनाना वाल्मीकि समाज के लिए एक बड़ी सौगात है। पूरा वाल्मीकि समाज आम आदमी पार्टी के आदर्शों से प्रेरित है और पार्टी के सिद्धांतों से पूरी तरह से जुड़ा हुआ है। तो सामुदायिक भवन की सौगात कालका जी का ये मामला हम आपको बता दें कि आतिशी जो वहां के विधायक, उन्होंने कहा है कि दिल्ली की जनता के लिए उनकी सरकार हमेशा खड़ी रहती है। इस बीच वाल्मीकि समाज ने जो मांग की थी उसे उन्होंने प्राथमिकता पर रखते हुए उसे पूरा किया और क्या-क्या वहां पर हो सकता है, क्या सुविधाएं दी गई हैं, इसके बारे में भी कालका जी के विधायक आतिशी ने बताया। ये देखिए उद्घाटन की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। वाल्मीकि समाज मुख्यमंत्री से लगातार ये मांग कर रहा था कि उनके लिए भी व्यवस्थाएं की जाएं और वाल्मीकि समुदाय का दिल्ली सरकार ने ख्याल रखा और सामुदायिक भवन की सौगात दी। और ये उद्घाटन के वक्त सामुदायिक भवन की तस्वीरें भी हम आपको दिखा रहे हैं। चलिए बढ़ते आगे। तो पूर्वी दिल्ली नगर निगम में mayor Shyam Sundar Agarwal, standing committee के चेयरमैन वीर सिंह पवार और कमिश्नर विकास आनंद की अगुवाई में एक बैठक का आयोजन हुआ, जहां एमसीडी ने एक कंपनी के साथ टाई अप किया है। अब पूर्वी दिल्ली के एमसीडी स्कूल, सामुदायिक भवन, हॉस्पिटल में सोलर बिजली प्लांट लगाए जाएंगे। सेकी नामी कंपनी से ये टाई अप किया गया है, जिसमें करोड़ों रुपयों की बिजली की बचत की जा सकेगी। एमसीडी जो बिजली के बिल भरती है, अब उसे बड़ी राहत इससे मिलेगी। इसी के साथ इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। नमस्कार।